तो डियर स्टूडेंट आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Master Sahab और हमारा नाम है आयुष। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में जिस टॉपिक को हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है वाच्य, और ये है वाच्य का ONE SHOT वीडियो। इससे पहले एक डिटेल वीडियो लेक्चर भी बना चुके हैं, तो अगर इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको समझ में नहीं आए तो डिटेल वीडियो को देखिएगा। लेकिन आज पूरी कोशिश करेंगे कि एकदम जीरो लेवल से वाच्य पढ़ाएं और आपको पूरा एकदम अच्छे ढंग से समझा दे। भले आज से पहले आप वाच्य पढ़े होंगे या न पढ़े होंगे, कोई भी टेंशन नहीं लेना है। सीबीएसई के अंकल जी के बोर्ड एग्जाम में वाच्य का क्वेश्चन आपसे बनेगा ही बनेगा। इतना आज आपको ONE SHOT में कम में एकदम पढ़ा देंगे। तो जो भी नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा लीजिए और शामिल हो जाइए फूफा जी की क्लास में। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक पढ़ना वाच्य। तो वाच्य का बड़ा सिंपल सा नन्हा सा मुन्ना सा हसीन सा डिफिनीशन है कि वाच्य किसे कहते हैं। सबसे पहले समझिए कि वाच्य होता क्या है। तो वाच्य होता है हिंदी संस्कृत में, इंग्लिश में इसका मतलब होता है वॉइस, ठीक है। तो बड़ा सिंपल सा इसका डिफिनीशन है कि वाक्य निर्माण की शैली को, ठीक है, वाक्य निर्माण, वाक्य निर्माण, वाक्य निर्माण, वाक्य निर्माण की शैली को, वाक्य निर्माण की शैली को, वाक्य निर्माण की शैली को वाच्य कहते हैं, वाच्य कहते हैं। हमने आपको क्या समझाया कि वाक्य निर्माण की शैली को क्या कहते हैं, वाच्य कहते हैं। तो कहते हैं। अब समझिए कि इसका मतलब क्या हुआ, सिंपल समझिए। और एक बात बता देते हैं, वाच्य में इस वीडियो में जब क्वेश्चन कराएंगे तब जाके आपको रियल वाच्य का मतलब पता चलेगा। तो उससे पहले अगर कुछ ऐसा नहीं है समझ नहीं आएगा, समझ तो सब आएगा, जितना बात बताए उसको ध्यान में रखिएगा। जब क्वेश्चन कराएंगे ना तब जाके आपको इस टॉपिक में फील आएगा, ठीक, ये टॉपिक क्या है। वाच्य आप पढ़े हुए इंग्लिश में इसको वॉइस कहते हैं। तो आप देखते होंगे हिंदी में एक शब्द होता है जैसे आदित्य पढ़ता है, दूसरे वे में इसको कहना हो तो हम कैसे कह सकते हैं कि आदित्य के द्वारा साइंस पढ़ा जाता है, आदित्य के द्वारा संस्कृत पढ़ा जाता है, ठीक है। तो यही वाच्य हो गया, बात वही है, दोनों में पढ़ आदित्य के पढ़ने की चर्चा है लेकिन अलग-अलग वे में है, ठीक। इंग्लिश में आप देखते होंगे एक शब्द आता है teacher told to me do your homework, इसको अलग बात वॉइस में बदलो एक्टिव पैसिव में, तो आप बोलते हैं टीचर से to me do your homework, इस टाइप का जनरली बताएं जी सर, वही क्या है वाच्य है। तो इंग्लिश में भी आप देखते हैं S one plus O two plus V two, subject verb concord, yes sir, वही चीज यहाँ भी है, ठीक है, वही चीज है, बस आपको समझाने के लिए बताएं। अब देखिए डिफिनीशन इसका क्या है, वाक्य निर्माण की शैली को वाच्य कहते हैं, वही चीज। सेंटेंस फॉर्मिंग का जो आर्ट है, कला है कि अलग अलग वे में कहना, वही क्या कहलाता है, वाच्य कहलाता है, वॉइस कहलाता है। अब शांति से समझिए। अब आगे बढ़ने से पहले एक चीज आपको आना चाहिए कि हम लोग कर्ता किसको कहते हैं, कर्म किसको कहते हैं और क्रिया किसको कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि वाच्य का वीडियो देखने से पहले अनुवाद का थोड़ा बहुत आपके पास जानकारी होगा, क्योंकि वाच्य का वीडियो देखने से पहले अनुवाद आना जरूरी है, नहीं तो फिर इसमें दिक्कत हो जाएगा। ठीक है, अनुवाद का जानकारी रहना जरूरी है। अब कर्ता कर्म क्रिया समझिए किसे कहते हैं। जैसे हम एक एग्जाम्पल लिखते हैं, राहुल, राहुल विद्यालय जाता है, राहुल विद्यालय जाता है। तो यहां पर जो काम हो रहा है, ठीक है, वो क्या है? क्रिया है, वर्ब है। ये क्या हो गया? क्रिया हो गया, जाने का काम हो रहा है। काम जो आदमी कर रहा है, जो आदमी कांड करे, जो काम करे, वो क्या होता है? कर्ता। तो ये हो गया कर्ता। और क्रिया का फल जिस पे पड़े उसे क्या कहते हैं? कर्म कहते हैं। कहने का मतलब है कि एक्चुअली में क्या काम हो रहा है वही कर्म है। तो राहुल जाता है कहाँ? विद्यालय जाता है। जाने का फल किस पे पड़ रहा है? विद्यालय पे पड़ रहा है। रिजल्ट क्या है जाने का? तो विद्यालय जाने का। तो ये हो गया कर्म। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। अब वाच्य में तीन प्रकार के वाच्य होते हैं। मेनली आप पहले दो पर भी फोकस करेंगे तो आपका सीबीएसई में काम बन जाएगा। पहला वाच्य होता है कर्तृवाच्य, दूसरा कर्मवाच्य और तीसरा भाववाच्य। कर्तृवाच्य है, कहतरी नहीं समझ लीजिएगा। हम लोग के इधर एक पर्व होता है चौरचन, उसमें कहतरी का यूज होता है। आपके यहाँ भी होता है? जी सर, कमेंट कीजिएगा। कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। अब तीनों एक एक करके बेसिक टर्म समझिए कि कर्तृवाच्य किसको कहते हैं, कर्मवाच्य किसको कहते हैं और भाववाच्य किसे कहते हैं। कर्तृवाच्य का मतलब यह होता है कि क्रिया का प्रयोग कर्ता के अनुसार होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? कर्तृवाच्य कहते हैं। यानी ऐसे सेंटेंस में, वाच्य का मतलब ही हो गया सेंटेंस में, ऐसे सेंटेंस में जिसमें क्रिया का जो यूज है कर्ता के अकॉर्डिंग हो, उसे हम लोग कर्तृवाच्य कहते हैं। जैसे अनुवाद में आपको एक सिंपल हम अनुवाद पढ़ाए थे, बालक पढ़ता है। जी सर, आपको एक सिंपल अनुवाद बताए थे, बालक पढ़ता है। बेसिक चीज को समझिए तब वाच्य का क्वेश्चन बनेगा। तो आपने देखा था कि इसका आंसर आया था बालकः पठति। क्यों आया था एकदम डिटेल में आपको बताए हुए। जी सर, बालकः पठति आया था कि नहीं आया था? जी सर। अब आप सोचिए कि इसमें आप पठती का यूज क्यों किए, तो आपने बोला कि सर पठती का यूज इसलिए करे क्योंकि बालक पढ़ता है, पढ़ने का काम बालक कर रहा है। बालक क्या है सर? करता है। कर्ता में प्रथमा विभक्ति होता है सर, आप अनुवाद में बताए हैं, एक बालक पढ़ रहा है, एक वचन, इसीलिए क्रिया एक वचन प्रथमा विभक्ति का ही यूज किए, और बालक प्रथम पुरुष है तो प्रथम पुरुष का यूज किए। ये बताए थे ना अनुवाद में? जी सर। नहीं अनुवाद पढ़े तो एक बार पढ़ के तब इसको कंटिन्यू कीजिएगा। तो आपने इस सेंटेंस में क्या देखा कि जो भी यहां पर क्रिया का हम संस्कृत लिख रहे हो किसके अकॉर्डिंग लिख रहे हैं? कर्ता के अकॉर्डिंग लिख रहे हैं, ठीक है। यहां पर पठती क्या है? तो पठती जो है प्रथम पुरुष है, यह आपको ध्यान होगा अनुवाद में, ठीक, पठती प्रथम पुरुष है। उसके बाद एक वचन है जी सर, तो आपने क्या देखा कि प्रथम पुरुष एक वचन क्यों यूज हुआ है? क्योंकि बालक एक बालक है तो एक वचन का हो गया, और बालक करता है तो इसमें प्रथमा विभक्ति, ठीक, और बालक भी प्रथम पुरुष का ही होता है, ठीक है। त्वम अवाम युवम मध्यम पुरुष, अहम अवाम वयम उत्तम पुरुष, बाकी सब प्रथम पुरुष, ठीक। ट्रिक भी आपको अनुवाद में बताए थे। तो ये हो गया प्रथम पुरुष। तो आपने देखा कि इस अगर एक प्रकार का ये सेंटेंस है तो इसमें क्रिया का प्रयोग कर्ता के अकॉर्डिंग हुआ है। कहने का मतलब है जैसे जैसे कर्ता वैसे वैसे क्रिया, जैसे अनुवाद में आप देखे थे, ठीक है। तो ये हो गया कर्तृवाच्य, ठीक। तो यहां से निचोड़ आपके दिमाग में बस यही रहना चाहिए कि कर्तृवाच्य में कर्ता क्रिया के अकॉर्डिंग चलता है। जैसे अनुवाद में हम देखे थे कि अगर क्रिया नागिन डांस तो कर्ता भी नागिन डांस, ठीक है। तो उसी को हम लोग कहते हैं कर्तृवाच्य। अब देखिए दूसरा जो है वो है कर्मवाच्य, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि क्रिया जो होगा कर्म के अकॉर्डिंग होगा, न कि कर्ता के अकॉर्डिंग। आप कहेंगे कि सर अनुवाद में तो आप बताए थे कि क्रिया हमेशा कर्ता के अकॉर्डिंग होता है, तो हाँ अनुवाद एक सिंपल संस्कृत हो गया। वाच्य का तो मतलब ही होता है बदलाव। आदित्य पुस्तक पढ़ता है, आदित्य के द्वारा पुस्तक पढ़ा जाता है, तो यही तो वाच्य का खेला है। तो जो कर्म वाच्य का सेंटेंस होगा आपको बताएंगे किस तरीके से पहचानना है, उसमें कर्म के अनुसार क्रिया चलेगा। जैसे यहां पर आपने देखा था कि यहां पर आपने क्या देखा था कि राहुल विद्यालय जाता है। अब जाता है राहुल के अकॉर्डिंग नहीं चलेगा, राहुल के अकॉर्डिंग नहीं चलेगा। अनुवाद अगर ये सिंपल अनुवाद का क्वेश्चन रहता तो हम क्या करते, जाता है का जाता है का कैसे पता चलता क्रिया, तो हम जाता है गम धातु में जाते, राहुल प्रथम पुरुष एक वचन है तो प्रथम पुरुष एक वचन का लेते। अब ऐसा नहीं, अब हम लोग विद्यालय के अकॉर्डिंग चलेंगे कि एक विद्यालय है, ठीक है, विद्यालय कर्म है, तो अब उसके अकॉर्डिंग चलेंगे, ठीक। तो अभी के लिए ये आप ध्यान में रखेंगे कि कर्म वाच्य में कर्म के अनुसार क्या होता है, क्रिया होता है। उसके बाद भाववाच्य का आप ध्यान में रखेंगे कि भाववाच्य में क्या होता है कि स्वतंत्र रूप होता है, इसमें कोई किसी के अकॉर्डिंग नहीं चलता, अपना इंडिपेंडेंट चलता है, ये भी आपको हम बताएंगे। और भाववाच्य में कर्म होता ही नहीं है, इसलिए सीबीएसई में उतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, लेकिन ध्यान रखिएगा। तो ये हो गया अभी वाच्य का मोटा मोटी सारा कॉन्सेप्ट, ठीक है। एक बार आपको सब समराइज कर देते हैं, अगेन बता देते हैं। वाच्य का क्वेश्चन आने के लिए थोड़ा सा आपको अनुवाद आना जरूरी है और साथ में पेशेंस जरूरी है। अब इतना पढ़ाने के बाद मात्र तीन चीज आपको याद रहना चाहिए। आप कहेंगे सर क्या? पहला चीज, ये नहीं घबराइए नहीं कि सर ये सब क्या पढ़ा दिए, बस तीन चीज आप अपने दिमाग में बैठाइए। कर्तृवाच्य, क्रिया कर्ता के अकॉर्डिंग, कर्मवाच्य कर्म क्रिया के अकॉर्डिंग, ठीक है। और भाववाच्य में तो कर्म और होगा नहीं, अपना इंडिपेंडेंट चलेगा। कैसे चलता है वो हम आपको बताएंगे। ये हो गया कॉन्सेप्ट। उसके बाद आपको मेन चीज याद रखना है ये वाला लिस्ट। अगर ये वाला लिस्ट नहीं याद होगा तो फिर क्वेश्चन बनने में दिक्कत होगा, ठीक है। ये वाला लिस्ट में जो है कुछ भी गड़बड़ नहीं है, मतलब कि कुछ भी बहुत ज्यादा नहीं है, सिंपल है। देखिए इसमें क्या किए हैं लिस्ट में, पहले लिस्ट को समझिए, एकदम शॉर्ट में आपको वाच्य बनाना सिखा रहे हैं। ये हो गया पहला नंबर, ये हो गया दूसरा नंबर। अब समझिए दोनों कर्ता का है, ठीक है, ये दोनों कर्ता है। कर्ता का मतलब हो गया काम को कर रहा है। ये प्रथमा विभक्ति का है, ये तृतीया विभक्ति का है। जैसे हम कहेंगे, जैसे यहां पर प्रथमा विभक्ति में पहला दिए हैं अहम, तो अहम का मतलब होता है मैं। अनुवाद में आपको हम बताए हैं अहम का मतलब क्या होता है, मैं। तो मैं एक करता है सर, बिल्कुल है। अगर हम कहें मैं पढ़ाई करता हूं, पढ़ाई करने का काम कौन कर रहा है, मैं कर रहा हूं, तो मैं क्या है, करता है। तो मैं का जो संस्कृत होता है वो अहम होता है प्रथमा विभक्ति में, लेकिन यही अगर हम तृतीया विभक्ति में अगर मैं लिखे तो वो होता है मया। तो सर कैसे पता चलेगा प्रथमा लिखना है कि तृतीया, वो क्वेश्चन में आपको हम बताएंगे, घबराइए नहीं। ये चीजें आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। जैसे त्वम का मतलब होता है तुम प्रथमा विभक्ति में, अगर वही तृतीया में लिखना हो तो हम लिखेंगे त्वया। तो ये चीजें आपको ध्यान में होना चाहिए कि अहम का मया होता है, वयम का अस्मा भी होता है, त्वम का त्वया होता है, युवम का इस्मा भी होता है, सह का तेन होता है, सा का ये जो है तया, ते का तय, ता का ता भी, ये आपको याद रखना है। और सेम इधर थोड़ा सा कर्म में लिख दिए हैं, ये अगर उतना ध्यान में नहीं भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ध्यान रखिएगा कि कर्म इधर द्वितीया का है, इधर प्रथमा का है। माम होता है प्रथ, और प्रथमा में क्या होता है, अहम होता है। ये लिस्ट आपको ध्यान में रहना चाहिए। अब जो है आपको वाच्य का क्वेश्चन बनाना, यहीं से कहानी आपकी असली शुरू होती है, ठीक है। आपको यहीं से एकदम वाच्य का कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है। क्या बताते हैं, देखिए ये जो है फॉर्मूला है, बस मेन यही फॉर्मूला आपके ध्यान में होना चाहिए। ये देखिए कर्तृवाच्य का फॉर्मूला लिख दिए हैं, ठीक है। जैसे इंग्लिश में आप देखते हैं ना, subject plus object plus verb, same वही चीज संस्कृत में भी है, इसमें भी कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। जितने भी कर्तृवाच्य का है ये आपको याद हो गया, ठीक है, मात्र ये और ये दूसरा पेज वाला ये, तो समझ लीजिए कि आपका वाच्य का आधा कहानी खत्म हो गया। ये दोनों चीज आपको याद रहना चाहिए, ठीक। कर्ता जो है कर्तृवाच्य में प्रथमा विभक्ति में होगा, कर्म जो है द्वितीया विभक्ति में होगा, और क्रिया जो है इसी में से कोई ना कोई होगा। अब आपके जो सीबीएसई अंकल का सिलेबस है, आपको पता होगा कि सीबीएसई का जो सिलेबस है उसमें वाच्य जो है सिर्फ लट लकार में आता है। लट लकार का मतलब हो गया प्रेजेंट टेंस में आता है, तो लट लकार का यही फॉर्मेट होता है प्रेजेंट टेंस का, ठीक है। तो देखिए समझिए एक बार फिर से, कर्तृवाच्य का जितना भी क्वेश्चन आएगा, कर्ता उसमें प्रथमा विभक्ति का, कर्म द्वितीया विभक्ति का, और क्रिया में प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन का लिखे। ये फॉर्मेट बहुत आसान है। ती त अंति सी था था आमी अवाम। ये क्यों बता दिए, अब धातु रूप आपको रटने की जरूरत नहीं है। सर कैसे, जैसे पठ धातु लीजिए तो पठती पठत पठंती, पठसी पठत पठत, पठामी पठावा पठामा, कोई दिक्कत? No sir. मान लीजिए कि इस पे हम लोग गम धातु ले तो गच्छति गच्छत गच्छन्ति, गच्छसी गच्छथ गच्छथ, गच्छामि गच्छावा गच्छामा। अरे सर सिंपल है ये तो। हाँ, जैसे क्रीड़ धातु ले खेलने का तो क्रीड़ती क्रीड़त क्रीडंती, क्रीडसी क्रीड़त क्रीड़त, क्रीडामी क्रीडावा क्रीडामा, ये चीजें। और ऑप्शन रहता है वाच्य में, तब तो गारंटी है कि आपका एकदम सही बनेगा। ठीक है, तो कोई चिंता नहीं करना है। ये हो गया कर्तृवाच्य का। अब जो है दूसरा जो है कर्मवाच्य का है। कर्मवाच्य में क्या होगा, कर्ता तृतीया में होगा। तो यही पे बड़ा सवाल उठता है कि सर आप तो बोले कर्ता प्रथमा में होगा, तो वाच्य में कैसे एक्टिव वॉइस का अपना रूल है, पैसिव वॉइस का अपना रूल है, उसी प्रकार है यहाँ पर। ठीक है, फिर अनुवाद की अलग सिंपल कहानी है। अब कर्मवाच्य में कर्ता हो जाएगा तृतीया में, कर्म हो जाएगा प्रथमा में, और क्रिया जो है इसमें एक वचन में होगा, एक वचन में होगा यते, द्विवचन में होगा इसमें यतय, और बहुवचन में होगा इसमें यंते। अब आप कहेंगे कि सर आपने तो कर्तृवाच्य में तीन तीन क्रिया लिखे हैं, प्रथम पुरुष का अलग, मध्यम पुरुष का अलग, उत्तम पुरुष का अलग, तो आप कहेंगे कि सर यहाँ पे नहीं लिखे, तो यहाँ पर प्रथम पुरुष ही होता है कर्मवाच्य में, उत्तम पुरुष मध्यम पुरुष नहीं होता है। ठीक है, हो गया खत्म। अब जो है भाववाच्य में ये आपको ध्यान रखना है। देखिए कि भाववाच्य में कर्ता तृतीया में और क्रिया यतय, बस यतय ही चलता है, और कर्म सर कर्म इसमें, कर्म इसमें नहीं होता है। ठीक है, इसलिए सीबीएसई में बहुत कम इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, सवाल ही नहीं आता है। ध्यान रखिए कर्ता तृतीया क्रिया यतय। अब ये तीनों चीज आपको याद हो गया, ये भारी काम नहीं है। कर्तृवाच्य कर्ता प्रथमा, कर्म द्वितीया, कर्म द्वितीया तो अनुवाद में भी था, क्रिया का ये फॉर्मेट। ठीक है, यही अगर हमको कर्मवाच्य में रहे तो कर्ता तृतीया, कर्म प्रथमा और क्रिया का ये फॉर्मेट रहेगा। ठीक है, और कर्मवाच्य में क्रिया कर्म के अकॉर्डिंग चलेगा, कर्तृवाच्य में क्रिया कर्ता के अकॉर्डिंग हो गया। वाच्य में हमको इतना ही जो है आपको पढ़ना है। अब जो है चलिए आपको सीबीएसई का क्वेश्चन कराते हैं और अब बताते हैं कि किस तरीके से वाच्य के क्वेश्चन को आप टैकल करेंगे सीबीएसई में। ठीक है, तो अभी कुछ क्वेश्चन करा देते हैं, उसके बाद जो है आपका दिमाग खुल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को करना।
करते हैं वाच्य के क्वेश्चन का प्रैक्टिस, और जितना भी क्वेश्चन अभी आपको हम कराएंगे आप अच्छे ढंग से पेशेंस बना के उसको कर लेते हैं, समझ लेते हैं कि कैसे वाच्य के क्वेश्चन को करना है।
तो आप विश्वास कीजिए कि बोर्ड के परीक्षा में एक भी क्वेश्चन आपका वाच्य का नहीं छूटेगा, सारा का सारा क्वेश्चन आप बना के आएंगे। और इस बार एमसीक्यू है तो और ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि जितना भी आपको कॉन्सेप्ट हम पढ़ाए हैं उतना ध्यान में रखते हैं तो अपने आप क्वेश्चन बनने लगता है। अब ये जो अभी स्क्रीन पे आपके क्वेश्चन दिख रहा है स्टूडेंट, यह क्वेश्चन आपके सीबीएसई अंकल ने इस बार Sample Paper में आप लोगों के लिए दिया है। अब आप बना के इसका आंसर दीजिए। आप कहेंगे सर क्या लिखा हुआ है, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, कैसे बनेगा बताइए। अब देखिए कैसे हम कॉन्सेप्ट का यूज कर करके बनाएंगे इसको और आपको समझा देंगे, और उसके बाद आप इतने अच्छे हो जाएंगे कि आप अपने पूरे क्लास को समझा दीजिएगा। और एक बात, आप लोग वीडियो शेयर वगैरह करते नहीं हैं, ठीक है, तो कोई पढ़ नहीं रहा है तो टीचर क्या पढ़ावे, तो इसलिए वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पढ़ें, ठीक है। तो वीडियो को प्लीज़ शेयर कीजिएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपके मन में एक दूसरा क्वेश्चन होगा कि सर अभी आप व्हाइट बोर्ड पे पढ़ा रहे थे, ये स्क्रीन कहाँ से आ गया? तो देखिए हम क्वेश्चन भी व्हाइट बोर्ड पे ही समझाते, लेकिन होगा क्या स्टूडेंट कि क्वेश्चन करेंगे तो बीच बीच में बताएंगे कि ये शब्द रूप लगेगा, ये धातु रूप लगेगा, ये विभक्ति लगेगा, ये पुरुष लगेगा। तो इसमें करा रहे हैं कि वो स्लाइड आपको दिखाएंगे तो आपके ध्यान में रहेगा कि कैसे कैसे यूज होता है। व्हाइट बोर्ड पे तो स्लाइड दिखाना पॉसिबल है नहीं, इसलिए यहाँ पे कराए हैं ताकि यहाँ पे बेस्ट तरीके से आपको एकदम समझ में आए। अब देखिए स्टूडेंट, वाच्य में क्या होता है बउआ कि सबसे पहले आपको सेंटेंस से यह पकड़ना है कि यह कौन से वाच्य का एग्जाम्पल है, ठीक है। अब आप हमें बताइए कि जो पहला क्वेश्चन है यह कौन से वाच्य का एग्जाम्पल है। सिंपल आपसे हम पूछ रहे हैं कौन से वाच्य का यह एग्जाम्पल है, आपको बताना है। क्या आप बता सकते हैं? सर हम नहीं बता सकते। बता सकते हैं। क्या यहाँ पे आपको यह त्वम लिखा हुआ दिख रहा है? जी सर, त्वम लिखा हुआ दिख रहा है। तो यह जो स्टूडेंट त्वम है यह दिख रहा है? जी सर दिख रहा है। अब आपको अभी जो हम कर्ता का लिस्ट लिखाए हैं फिर से यहाँ पे लिख दिए हैं जी सर, उसमें आप देखिए तो त्वम कहाँ पे लिखा हुआ है? सर यहाँ पे लिखा हुआ है, त्वम लिखा हुआ है। त्वम को आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, इस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो अभी जो कर्ता वाला लिस्ट आपको दिखाएं उसमें आपने देखा कि त्वम लिखा हुआ है। जी सर, त्वम कहाँ लिखा हुआ है? तो सर प्रथमा विभक्ति में लिखा हुआ है। तो एक बात तो आपको पता चल गया कि यह जो क्वेश्चन में त्वम है यह क्या है, त्वम क्या है? तो त्वम जो है कर्ता है सर, ये हमको पता चल गया सर। और त्वम कर्ता है सर, ये कर्ता किस विभक्ति का है? तो सर प्रथमा विभक्ति का है, ये पता चल गया। इसमें कहीं किसी को दिक्कत?
सर मजा आ गया सर, 75% सर क्लियर है। एक बार और देखिए, हम सेंटेंस जब पढ़े तो पता किए कि यहाँ पे त्वम लिखा हुआ है, और अभी जो आप सर कर्ता का लिस्ट लिखाए थे सर, आप तो व्हाइट बोर्ड पे लिखाए थे, ये तो अलग ही रंगीन लिख दिए सर यहाँ पे, तो यहाँ पे फिर से आप लोगों के लिए लिख दिए, व्हाइट बोर्ड वाला तो मिट गया जी सर, यहाँ पे फिर से लिख दिए। तो आप देखिएगा उसमें भी तो त्वम जो है ये क्या है, प्रथमा विभक्ति का कर्ता है। सर कैसे पता चला, तो देखिए कर्ता, प्रथमा विभक्ति, त्वम, ये सब आपको याद रखना होगा। अब आप जो है स्टूडेंट यह पकड़ लिए कि यह प्रथमा विभक्ति का है, जी सर कर्ता है। अब एक बात बताइए कि कर्मवाच्य में कर्ता किस विभक्ति में अभी आपको चार्ट में पढ़ा है सर, तृतीया में, तो क्या यहाँ पे कर्ता प्रथमा में है तो क्या यह कर्मवाच्य का सेंटेंस है? No sir. एक बार और समझो बउआ, देखो बउआ इंस्टाग्राम रील्स वगैरह अब कम देखिए, उसी के देखने की वजह से आपका मेमोरी पावर एकदम घट रहा है। पढ़ाई में पूरा दिन रहिए। एक बात आपने देखा कि त्वम लिखा हुआ है तो ये आपने पकड़ा कि प्रथमा का कर्ता है। अरे दादा सर पकड़ लिए कि कर्ता है प्रथमा विभक्ति का, तो इस सेंटेंस का कर्ता कौन है सर? त्वम है। किस विभक्ति में है? प्रथमा में। तो क्या कर्मवाच्य होगा? नहीं, क्योंकि कर्ता कर्मवाच्य के सेंटेंस में तृतीया में रहता है, भाववाच्य में भी तृतीया में रहता है। तो एक बात हम पकड़ लिए कि यह जो सेंटेंस है यह क्या किस वाच्य का है, तो यह कर्तृवाच्य का है। ठीक है, अब यह हमें पता चला कि यह कर्तृवाच्य का सेंटेंस है, तो इसका मतलब हुआ कि अब जो भी हम इसमें रूल लगाएंगे, जो भी रेगुलेशन लगाएंगे, वह किस वाच्य का लगाएंगे, तो वह हम लोग कर्तृवाच्य का रूल लगाएंगे। अब आपको यह खोजना है कि यहाँ पे कर्ता फिलअप करना है, कर्म फिलअप करना है कि क्रिया फिलअप करना है। अब आप कहेंगे कि सर आप पगला हैं, कर्ता तो दिया ही हुआ है तो ये तो फिलअप करना नहीं है, और यहाँ पे पता नहीं चल रहा है कि सर कर्म फिलअप करना है कि क्रिया फिलअप करना है। तो ध्यान से देखिए बाबू, लास्ट में हमेशा क्रिया ही होता है, और ऑप्शन भी आप पढ़ेंगे ना, गम्यते, गच्छति, गच्छति, गच्छामि, तो ये सब का मतलब ही होता है जाना, यानी जाने का काम, यानी कि क्रिया फिलअप करना है। तो हम चुपचाप क्या करेंगे, कर्तृवाच्य का क्रिया फिलअप कर देंगे। ठीक है, अब एक बात आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि यहाँ पे भैया क्या हमको फिलअप करना है, क्रिया फिलअप करना है। क्यों भैया क्रिया फिलअप करना है? तो इसलिए सैया भैया क्रिया फिलअप करना है क्योंकि सर त्वम कर्ता है और कर्ता प्रथमा विभक्ति में है, तो यह कर्तृवाच्य का है। और सर कर्म का तो बात ही छोड़ दीजिए, यहाँ पे लास्ट में क्रिया ही ढूंढना है और ऑप्शन में चारों में क्रिया ही दिया है। कैसे पता चला? गच्छ धातु याद है, सब गच्छ धातु का है, यानी ये सब क्या है, एक क्रिया है।
अब ये कर्तृवाच्य है तो क्रिया किसके अकॉर्डिंग चलेगा? कर्तृवाच्य में कर्ता के अकॉर्डिंग। अब पता चला क्यों वो कॉन्सेप्ट जरूरी था ये सब। अब क्रिया ढूंढने के लिए आपको दो चीज आना जरूरी है। एक तो आप इसका पुरुष फाइंड कीजिए कि कौन सा पुरुष लगाएंगे, और वचन फाइंड कीजिए। जी सर, वचन और पुरुष फाइंड करना है तो वचन और पुरुष आपको फाइंड करना है, मतलब वचन और पुरुष आप खोज लेते हैं तो आप क्रिया लगा देंगे। कर्तृवाच्य में अभी आपको हम पढ़ाए हैं कि कर्ता जो है किसके, क्रिया किसके अकॉर्डिंग चलता है कर्तृवाच्य में, क्रिया किसके अकॉर्डिंग चलता है सर? कर्ता के अकॉर्डिंग चलता है। तो हमें क्रिया अब ढूंढना है, तो क्रिया ढूंढने के लिए हमें पुरुष और वचन का नॉलेज होना जरूरी है। जब तक हम पुरुष और वचन का पता नहीं लगाएंगे क्रिया ही नहीं खोज पाएंगे। अब आपके मन में सवाल होगा कि सर आप तो अनुवाद में बताए थे कि क्रिया खोजने के लिए तीन चीज़ का जरूरत होता है, पुरुष का, वचन का और लकार का, यानी टेंस का। तो यहाँ टेंस का जरूरत नहीं होगा, नहीं होगा, क्योंकि सिलेबस में एक ही लकार है, लट लकार, तो लकार खोजने की तो जरूरत ही नहीं। अब क्रिया का पुरुष और वचन क्या होगा सर? कर्ता के अकॉर्डिंग, मतलब कर्ता का जो सर पुरुष और वचन होगा वही क्रिया का पुरुष और वचन होगा। अब सर कैसे पता चलेगा कि कर्ता का पुरुष वचन क्या है? तो आपको खोजना होगा कि त्वम का पुरुष वचन क्या है। सर ये कैसे पता चलेगा? तो देखिए अभी 16 मिनट का एक लेक्चर है, इसको नहीं देखते हैं तो आपका अनुवाद, चित्र, पठित अपठित, क्वेश्चन आंसर सब गलत होता चलेगा, क्योंकि सही से अगर वचन पुरुष धातु आप नहीं लगाएंगे तो इसको पूरा देख लीजिएगा। तो इसको जैसे ही आप पूरा देखिएगा तो इसमें हम एक चीज़ आपको बताए हैं कि त्वम जो है स्टूडेंट, त्वम जो है वह मध्यम पुरुष एक वचन है। ध्यान से देखिए त्वम क्या है, पहले ये देखिए, यह जितना भी चार्ट है, अभी हम आपको हरा रंग से इधर, इधर ब्लू कौन सा रंग ला, काला लगा देते, देखिए काला यहाँ पे जो घेर रहे हैं, ये जो घेरे हैं ये मध्यम पुरुष है, ठीक है। मध्यम पुरुष में एक वचन में आता है त्वम। तो हमें यह चार्ट अगर याद है जो इस वीडियो में हम पूरा एक्सप्लेन किए हैं, ठीक है, तो हम यह पकड़ लिए कि भैया यह जो है कर्ता, यह किसमें है, तो यह मध्यम पुरुष एक वचन में करता है। मतलब अब जो हम क्रिया ढूंढने जाएंगे वो क्या होगा, मध्यम पुरुष एक वचन का होगा। तो अब आप अभी जो चार्ट लिखा है इसमें आइए, तो इसमें ये पहला वाला क्या है सर, प्रथम पुरुष है, छोड़ दीजिए। अभी गुलाबी आंखें गुलाबी कलर से रंगेंगे, यह क्या है सर, यह मध्यम पुरुष है, तो इसी में आइए। तो मध्यम पुरुष में यह क्या है, एक वचन में क्या है, देखिए सी है, तो क्रिया किस, क्रिया के अंत में क्या होगा, सी होगा। तो देखिए तो यहाँ तो यते है, तो यते तो पहले काट दीजिए, क्योंकि यते जो है वह आपको कर्मवाच्य या भाववाच्य में होगा, लेकिन यह भाववाच्य का सेंटेंस तो है ही नहीं, तो यते तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, गच्छसी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो पहला का सही क्या हो गया, गच्छसी हो गया। तो कितना इजी था, तो सारा कॉन्सेप्ट अब आपके पास है, आपको बनाने का तरीका हम यहाँ पर सिखा दिए हैं। एक सवाल ऑल थल रिकैप कर दीजिए तो देखो, अब हम रिकैप नहीं करेंगे, हम पढ़ा के थक चुके हैं। अब आएंगे दुबई से शेख सर, जिन्होंने बहुत अच्छा संस्कृत पढ़ाया है। सर ऑफलाइन कैसे पढ़ सकते हैं? ऑफलाइन वो पढ़ाते हैं खजांची नगर, फ्लैट नंबर 4, बुर्ज खलीफा, दुबई में, ठीक है। तो वहाँ पे जाके आप पढ़ सकते हैं। हेलो स्टूडेंट, अल्लाह हबीबी, हमको है चार चार बीबी। अब हम तुमको बताती कि कैसे वाच्य का क्वेश्चन बनती। तुमने क्वेश्चन में देखती कि त्वम लगा होती, मीन्स that कि त्वम कर्ता होती, किस विभक्ति का होती? प्रथमा का होती। तो जिस भी सेंटेंस में कर्ता प्रथमा विभक्ति में होती, वह सेंटेंस किस वाच्य का होती? वह कर्तृवाच्य का होती, ठीक है। और हमने पता करती कि यहाँ पे हमें क्या भरना होती, क्रिया भरना होती। और क्रिया किसके अकॉर्डिंग चलती कर्तृवाच्य में? तो कर्ता के अकॉर्डिंग चलती। कर्ता का पुरुष क्या होती? तो हमें अस, वो पुरुष धातु वाला वीडियो के चार्ट से पता चलती कि कर्ता मध्यम पुरुष एक वचन का होती, तो हम लोग क्रिया भी मध्यम पुरुष का एक वचन का सी यूज करती, यानी कि गचसी हमारा आंसर बनती अल्लाह बीबी, हमको है नहीं है कोई बीबी, धन्यवाद होती, मैं शेख दुबई चली जाती। तो चलिए स्टूडेंट अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अगला सेंटेंस क्या है स्टूडेंट, कि अगला सेंटेंस में सर हम यह नहीं तय कर पा रहे हैं कि कर्म भरे कि क्रिया भरे, वो प्रैक्टिस से पता चलेगा। Practice make man perfect, also woman perfect, ठीक, प्रैक्टिस से पता चलेगा। देखिए क्वेश्चन से बात कीजिएगा ना, ठीक है, तो ही आप बना पाइएगा। आप क्वेश्चन देख के डर जाइएगा तो नहीं बना पाइएगा। क्वेश्चन देख के गाना गाइए, क्या गाना गाइए कि आपके आ जाने से दिल बहलता है मेरा, आपके आ जाने से, या गली में आज चांद निकला आपके आ जाने से, गली में आज चांद निकला आपके आने से आए बाहर, गली में आज चांद निकला। ठीक, अब देखिए मनोरंजन के साथ पढ़ाई करना है। हमने यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन में हम जैसे ही आए, अब पहला क्वेश्चन को आप इतना अच्छा से बनाया है कि पहला क्वेश्चन ने क्या किया, दूसरे क्वेश्चन को फोन कर दिया कि बेटा बहुत खतरनाक बच्चा है, तो हमको उल्टा पुल्टा दिया, अब तुम्हारा क्या होगा कालिया। अब जैसे ही इस क्वेश्चन में आए तो हमने देखा कि अरे दादा यहाँ पे तो यते लिखा हुआ है, हम्म यते लिखा हुआ है, मतलब कि यते लिखा हुआ है, यते क्या होता है, तो ये क्रिया का फॉर्मेट है, भाववाच्य में भी है, कर्मवाच्य में भी है, मतलब ये कर्तृवाच्य तो है नहीं, सर कैसे पता चल, चल गया? क्योंकि लास्ट में बेटा क्रिया होता है और क्रिया में देखिए यते जुड़ा हुआ है, और गम, गम धातु नहीं पढ़े हैं, धातु गच्छति वाला, गच्छति गच्छति गच्छन्ति, यस सर, तो उसमें आपको पता है ना गच्छ धातु का ही गम्यते ये सब चलता है। जी सर, तो ये क्रिया है, मतलब लास्ट में ऐसे भी पता कर सकते हैं कि लास्ट में क्रिया है। अब यते लिखा हुआ है तो एक बात है कि भाई कर्तृवाच्य का क्रिया रहेगा तो अंत में तीता अंति सीथा था आमी अब आम, इसके अलावा कोई नहीं होगा। यते है मतलब यह कर्तृवाच्य है नहीं, ठीक है, ये पता कर लिए। उसके बाद हमने देखा कि सर यहाँ पे तो सर एक बात हमें दिखा कि यहाँ पे तो सर अहम है, आवाम है, मया है और तोया है। सर ये जो चारों चीज है ऑप्शन में, अब एक बात बताइए आंसर इसी में से ना कोई होगा? जी सर, तो यह चारों का चारों सर एक बात हमें पता चला कि सर क्रिया तो दिया हुआ है जी, और सर एक बात बताइए कि क्रिया दिया हुआ है तो हमें खोजना क्या है? तो हमें क्या खोजना है सो देखिए, मया तोया, तोया अहम अवाम, ये चारों का चारों क्या है सर? ऑप्शन है। आंसर किसमें से आएगा? यही चारों में से आएगा। लेकिन ये चारों असलियत में है क्या, इसका असली चेहरा क्या है? तो देखिए ना चेहरा क्या है, अहम हो, मया हो, और क्या क्या दिया हुआ है देखिए, अहम हो, मया हो, ये है क्या? देखिए अहम हो, मया हो, और क्या ऑप्शन है? अहम हो, मया हो, तोया हो या अवाम हो, ये चारों का चारों क्या है सर? करता है। बहुत बढ़िया, ये चारों का चारों करता है, मतलब हम समझ गए कि अब जो भी हमको भरना है वह कर्ता ही भरना है। अब आपको क्या तय करना है कि चलो भाई कर्ता भरना है, अब कर्ता जो है किस वाच्य का रूल है ये? तो सर इस वाच्य में तो सर एक बात बताइए, इसमें हम लोग पुरुष वचन नहीं खोजेंगे, क्यों खोजेंगे? पुरुष वचन तभी खोजेंगे जब हमें क्रिया भरना हो, क्रिया तो यहाँ दिया ही हुआ है, समझ गए जी सर। तो हमें कर्ता भरना है। अब आप बताइए कि अंत में यते लगा हुआ है, जी सर, तो यते लगा हुआ है तो इसका मतलब कि या तो ये भाववाच्य का सेंटेंस है और या तो ये कर्मवाच्य का है, जी सर, और आपको भरना है कर्ता। तो सर कैसे पता चलेगा कि कर्म है कि भाव है? पर ये तो समझ गए कि ये कर्तरी नहीं है, ये कर्म है या भाव है, कैसे पता चलेगा? ज्यादा कंफ्यूज मत होइए, सिंपल देखिए कि भाई कर्म हो या भाव हो, कुछ भी हो, कर्ता तृतीया में ही होता है। बस आपको क्या करना है, तृतीया विभक्ति का यहाँ पे एक कर्ता लगा देना है। तो अब आपसे हम पूछते हैं कि क्या बउआ अहम लगा सकते हैं, तो आप कहेंगे कि नहीं लगा सकते। हम तो कहेंगे कि अहम करता है भैया, क्यों नहीं लगा सकते? तो आप कहेंगे सर ये तो प्रथमा विभक्ति का है, इसीलिए हमको भरना किसका है, तृतीया का। क्या आंसर हो जाएगा सर? मया हो जाएगा। Very good sir, very good sir, बन गया सर। सर अब बात लग रहा है आएगा, इसीलिए ना बोल रहे थे बेटा फूफा जी हैं, फूफा जी कभी झूठ नहीं बोलते बेटा, प्रॉमिस किए तो, तो समझा देंगे, इस बात को ध्यान में रखो। हाँ। चलिए अब यहाँ पे हमने देखा कि तोया है। अब तोया क्या है? हम्म, सर क्या है अभी सर बार बार क्या है क्या है सर? तोया तृतीया विभक्ति है, तृतीया विभक्ति के लिस्ट में है ना जी सर। तृतीया विभक्ति का भी क्या है सर? कर्ता है। तो तृतीया विभक्ति का कर्ता है मतलब कि, मतलब कि, मतलब कि ये क्या है सर? तृतीया है और कर्ता है सर। ये पता चल गया तृतीया विभक्ति का कर्ता है। हमें भरना क्या है सर? हमें भरना है क्रिया भरना है। तो सर क्रिया के लिए पुरुष वचन खोजना होगा? बिल्कुल नहीं सर। कैसे आपको पता चल गया? देखिए तोया आपने देखा जी सर, तोया का तोया क्या है सर? कर्ता है। किस विभक्ति का? तृतीया। अब तृतीया विभक्ति का कर्ता है सेंटेंस में, तो यह बात तो तय हो गया कि यह कर्तृवाच्य होगा नहीं, या तो कर्म होगा या तो भाव होगा, और कर्म भाव में प्रथम पुरुष होता है, बाकी पुरुष होता ही नहीं है। तो पुरुष तो पहले से डिफाइन है जी सर। अब देखिए एक बात आप स्टूडेंट ध्यान में रखिए कि अब इसका जो क्रिया होगा, लास्ट में हमेशा क्रिया रहता है, ऐसे ये क्रियन्ते करोति करना, करने का बोध हो रहा है, ये क्रिया ही है, धातु ही है। तो यह कर्तृवाच्य अगर नहीं है, सर कैसे पता चला कि कर्तृवाच्य नहीं है? तो देखिए ना तोया लिखा हुआ है, तोया का विभक्ति क्या है सर? तृतीया है। क्या है तोया? कर्ता है। तो कर्ता तृतीया, कर्ता तृतीया विभक्ति में कर्मवाच्य या भाववाच्य में रहता है। बात को समझ रहे हैं जी सर। कर्मवाच्य भाववाच्य में, कर्तृवाच्य में है ना। तो एक बात बताइए, तो ये ती वाला ऑप्शन नंबर ग होगा? क्यों नहीं होगा सर? नहीं होगा सर, होगा सर, आप मत काटिए, नहीं होगा। कैसे पता चला सर? देखिए ना लास्ट में ती लगा हुआ है, ती लगता है किस में? कर्तृवाच्य में। अच्छा सर ऑप्शन पहले हट गया, हट यहाँ से। इस सी ये तो अलगे दुनिया का है, ऐसा वाला सी तो होता ही नहीं है, चल हट। अब बच गया यंते और क्रियते। अब इस दोनों में से हम क्या लिखें, यह मैटर करता है। अब आप कहेंगे कि सर एक बात बताइए कि हम कैसे आइडेंटिफाई कर ले कि अब सर ये कर्म है कि भाव है, तब ना रूल लगाएंगे, कोई उसका जरूरत नहीं है। उससे पहले ऑप्शन को एलिमिनेट कर दीजिए, एक और ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। कैसे? तो आप इस क्वेश्चन में देखेंगे तो मल्लिका और प्रतिष्ठा दो लड़की आपस में बात कर रही है, तो बातचीत कितने वचन में होगा बताइए सर? बहुवचन में। आप लोग दोस्त क्लास में बात करते हैं ना, रे आज कौन टीचर आने वाले हैं, ये आने, कॉपी लाया है नहीं लाया, कॉपी कितना बच्चा लाया है, अपना बात करते हैं आप लोग। तो जब भी वार्तालाप होता है दो दोस्तों के बीच बातचीत बातचीत तो वो एक वचन में होता है जी सर। तो अब कर्मवाच्य का एक वचन हो तो या भाववाच्य का एक वचन हो तो क्या होगा? यते ही रहेगा। बात को समझे, यते क्या है सर? कर्मवाच्य का एक वचन है। येते क्या है? द्विवचन है सर। और यंते क्या है सर? बहुवचन है। तो हम तो एक बात तय कर लिए कि भैया यंते तो होगा नहीं क्योंकि यंते बहुवचन है जी सर, और बातचीत एक वचन में होता है तो आंसर क्या हो जाएगा? क्रियते हो जाएगा। या भाव का रहता तो भी यते और कर्मवाच्य का रहता तो भी यते। तो इस टाइप से भी आप बना सकते हैं, ठीक है। और सर ये भाव का है कि कर्मवाच्य का बता दीजिए ना, तो भाववाच्य में कर्म नहीं होता है और इसमें गृह घर का कर्म है। अच्छा सर ये बात है, हाँ तो हो गया कर्मवाच्य का है। तो इस टाइप से एलिमिनेट कर करके भी आप बना सकते हैं। अब चलिए एक अगला क्वेश्चन कर करा देते हैं। देखिए एक क्वेश्चन तो और आसान है, देखिए अब कैसे आसान है। अब आपको रुकिए ये सब जो है उसको बाहर भेजते हैं। चलिए देखिए रफ करने दीजिए पिछला क्वेश्चन का। पेशेंस बना के रखिएगा तो सब कुछ समझ आएगा। देखिए कोई भी चीज़ है पेशेंस से होता है। टीचर इतना बेहतर होता है क्यों? टीचर हर सवाल का जवाब सही क्यों बना देता है? ऊपर से ज्ञान आया है नहीं आया, पेशेंस से बनाता है, शांति से। आप लोग सीधे हाँ क्या मार दें दोस्त तुम क्या लिखा रे, तो हम लिखे, चलो तो हम, तुम क्या लिखी है, हम अहम लिखें तो काटो तो हम अहम, ऐसे थोड़ी होता है। बनाना होगा आपको, एलिमिनेट करना होगा। जैसे देखिए यहाँ पे सी लगा हुआ है जी सर। अब भैया सी लग गया, सिसिया गया, तो देखिए सी किसमें है? सी क्या है? गच्छसी। गच्छसी मतलब जाना, जाने का काम। धातु नहीं पढ़े, अंत में इसे भी धातु रहता है। धातु संस्कृत में, हिंदी में क्रिया और अंग्रेजिया में भरबा मतलब वर्ब, ठीक है, ठीक है। तो गच्छसी है, क्या है सर? क्रिया है। अब बताइए तो क्रिया सी है तो ये कौन सा वाच्य है सर? कर्तृवाच्य। तो एक बात तो तय हो गया कि भैया यह कौन सा वाच्य है? कर्तृवाच्य है। सर ये क्या पता करते हैं कि कौन सा वाच्य है? क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग ये लगाएंगे, क्या कहते हैं उसको, क्या कहते हैं, नियम कानून लगाएंगे। अब देखिए आपको खोजना है यहाँ पे कर्ता, क्योंकि देखिए ऑप्शन में अहम हो, त्वम हो, तोया हो, सबका सब कर्ता ही है। सर आपको कैसे पता चल गया? ये देखिए ना, अहम कर्ता के लिस्ट में है, त्वम कर्ता के लिस्ट में है, तोया कर्ता के लिस्ट में है जी सर। अब देखिए स्टूडेंट की तोया जो है वो भी तो कर्ता है जी सर, लेकिन तोया किस विभक्ति का करता है सर? तृतीया विभक्ति का। तो क्या यहाँ पे लिख दें? हाँ सर लिख दीजिए। नहीं लिख सकते, क्यों sir? Why we don't write here sir तोया? तोया भी तो सर करता है, बिल्कुल सही, लेकिन यह तृतीया विभक्ति का है इसलिए नहीं लिख सकते। सर तृतीया का है तो इसका कोई गुनाह है जो नहीं लिख सकते? नहीं लिख सकते, क्योंकि हमें कर्ता को लिखना है और हम जान गए हैं कि ये कर्तृवाच्य का एग्जाम्पल है, तो कर्ता जो है वो कभी भी तृतीया विभक्ति में नहीं रहेगा। तो एक ऑप्शन तो पहले ही छट गया।
ठीक, बातचीत क्वेश्चन से कीजिएगा तभी होगा। तोया आपको बोलेगा ए दोस्त मैं हूँ करता, हमको लिख दो ना, तो तुम बोलोगे क्या, आप क्या बोलोगे, है चुप हो तुम तो तृतीया विभक्ति का, हम तुमको नहीं लिखेंगे। ठीक, अब आप कहेंगे कि सर ठीक है, ये तो तृतीया का था, छांट दिए आप। सर एक बात बताइए कि अब बचा त्वम और अहम, अब सर यहीं पे सर गोटी फंस गया, सर त्वम और अहम दोनों तो सर प्रथमे का है, अब दोनों में से क्या लिखें सर, यही मामला फंस गया। अब देखिए अब तो असली मजा आएगा। अब देखेंगे इसमें तो इसमें भी आदित्य और अभिनव के साथ बातचीत शुरू हो रहा है। जी सर, जी सर, तो बातचीत का पहले लाइन है, जी सर, तो बातचीत का पहला लाइन है। अहम का मतलब क्या होता है सर, मैं होता है, अभी आप लिख दिए। त्वम का मतलब क्या होता है, तुम होता है। अब आपसे हम पूछें कि एक बात बताइए, सबसे पहले तो यह समझ गए कि पहला ऑप्शन क्यों कटा, क्योंकि कर्ता भरना है ये तृतीया में, कर्तृवाच्य है तो कर्ता प्रथमा में आएगा। अब जैसे ही प्रथमा भरने जाएंगे, फिलअप करने जाएंगे, तो त्वम भी मुंह बाके खड़ा हो जाएगा कि हमको भी ले लो, अहम भी आएगा कि हमरो ले लो, ठीक है, ठीक। अब दोनों में से किसको ले, तो यह आदित्य और अभिनव के बीच बातचीत है, और बातचीत वाला ही क्वेश्चन अभी नया साल दो तीन साल से पूछा जा रहा है। तो अब बातचीत का स्टार्टिंग अभिनव किया हुआ है कि क्रीडितुम गच्छति, मतलब खेलने की बात हो रही है, तो आप ही दोस्त के साथ बातचीत स्टार्ट करते हैं, कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, तो तुम का प्रयोग करते हैं कि मैं का प्रयोग करते हैं, बताइए। आप ऐसे कह सकते हैं क्या आपके दोस्त का नाम मान लीजिए अभिनव है, तो क्या अभिनव मैं खेलेगा, मैं खेलूंगा, ऐसे थोड़ी कह सकते हैं। क्या तुम, देखिए क्या कि मतलब क्या, क्या तुम पढ़ोगे, क्या तुम समोसा खाओगे, क्या मैं, ऐसे थोड़ी कह सकते क्या मैं समोसा खाऊंगा, ऐसा तो नहीं कह सकते। तो कुछ ना कुछ आप पूछ रहे होंगे, ठीक है। अभी आदित्य किसको बोल रहा है, अभिनव को बोल रहा है। मान लीजिए कि आप ही है रमेश, आपका दोस्त है उमेश, तो आप रमेश आप हैं और आप उमेश को बोल रहे हैं, या मेरा फेवरेट स्टूडेंट आप राहुल है और आपका दोस्त है कोई माहुल, तो आप राहुल हैं और माहुल को कुछ बोल रहे हैं, तो आप हमेशा तुम ही का नहीं यूज कीजिएगा स्टार्टिंग में कि क्या तुम पढ़ा है, तो वो पूछेगा कि क्या तुम पढ़ा है, तो आप कहेंगे हाँ मैं पढ़ा है या हम पढ़ा है, यस सर। तो स्टार्टिंग किससे करेंगे सर, तुम, तुम बोलेंगे, तो इसलिए हमने तुम लिखा। ये स्मार्टनेस है, और स्मार्टनेस मामी गौतम के fair lovely, fair handsome, Pond's beauty, L'Oreal Paris, हिलाना पिलाना चिल्लाना, कौन कौन क्रीम, ये सब लगाने से नहीं आएगा, आपको आएगा स्मार्टनेस से। तो आप वार्तालाप का स्टार्टिंग कैसे करेंगे, तो हमसे ही करेंगे। अब देखिए ये तो हो गया जी सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए यहाँ पे हमने दूसरा में देखा कि लिखा हुआ है मया। मया का मतलब भाई क्या है? तो सर मया भी एक क्या है? तो सर करता है। तो सर मया करता है, देखिए किस विभक्ति का करता है? सर तृतीया विभक्ति का है। अब तृतीया विभक्ति का ये करता है तो एक बात बताइए बाबू कि तृतीया विभक्ति का जब ये करता है, जी सर किस विभक्ति का? सर तृतीया विभक्ति का। तो तृतीया विभक्ति का करता है तो क्या यह कर्तृवाच्य है? नो सर, नो सर, कर्तृवाच्य तो है नहीं, क्योंकि प्रथमा रहेगा। कर्तृवाच्य में कर्ता प्रथमा में रहेगा। और सर कैसे पता चला कि मया करता है? वही जो चार्ट दिए हैं याद कर जाइए जी सर। लास्ट में खोजना है क्रिया ही होगा। देखिए पठ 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 है मतलब पढ़ने का काम, तो क्रिया ही खोजना है। तो तृतीया विभक्ति में है तो क्रिया जो होगा येते यते यंते पे ही होगा, ठीक है, क्योंकि या कर्म हो या भाव हो। सर कैसे पता चले कर्म है कि भाव हो? कोई मतलब नहीं रखिए, अभी ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं। जब मामला फंसे तो एक के बाद एक नियम दीजिए, एक के नियम पे काम हो जाए तो कोई टेंशन नहीं है। अब य, यते यते यंते है, देखिए यहाँ पे पठ यसे है, यसे तो कोई है ही नहीं, यसे रूल ही नहीं होता, तो ये तो पहली कट गया जी सर। आमी है, पठामी, सर आमी नहीं है पठामी है, उसी में आमी बोला रहा है ना, तो आमी तो इसमें होता है सर, ये भी कट गया, बचा क्या यते, तो ये है। सर मान लीजिए कि अगर यहाँ पे पठयंते दे देता तब क्या करते हैं? तब देता तब हम देखते कि वचन का खेल है, तो अभिनव आदित्य एक ही वचन में बात कर रहा होगा तो क्या हो जाएगा, पठ्यते हो जाएगा। तो अभी सीधा है। और मान लीजिए आपका मन में होगा कि सर अगर तीनों यही ऑप्शन दे दे तो कैसे फाइंड करेंगे, इसी तरह, ठीक है। तो ज़्यादा कंफ्यूज आपको बोर्ड नहीं करेगा, यही दोनों हट गया, अब यते ही बचा। सबसे पहले क्या देखें, क्रिया या तो यते में रहेगा, यते में रहेगा, यते में या यंते में, और ये चारों में से बस इसी में था, तो इस यही आंसर होगा। चारों में से दो रहता तब ना देखने जाते, जैसे पठयंते देता तो अभिनव आदित्य, सॉरी आदित्य अभिनव के बीच बातचीत क्या भाषा, एक वचन में, द्विवचन, बहुवचन में, एक वचन में तो हम लोग यते लिखते, ठीक है। बहुवचन में रहता बहुत सारे लोग का ग्रुप टॉकिंग, तो यंते लिखते। चलिए अब देखिए न है क्रियते, यते लिखा हुआ है जी सर, अब यते लिखा हुआ है तो अहम तो प्रथमा यते लिखा हुआ है तो कौन सा वाच्य है, भाववाच्य है या कर्मवाच्य है, और कर्ता ढूंढना है तो तृतीया में होगा जी सर। अहम जो है ये तृतीया का कर्ता है नहीं, प्रथमा का है। अब बच गया तोया और मया बच गया, ठीक है। तो तोया का मतलब होता है तुम, मया का मतलब अहम का ही तृतीया विभक्ति है, अहम का मतलब मैं, तो मया का मतलब ही मैं। तो आदित्य पूछा अभिनव जवाब दिया, फिर आदित्य पूछा तो अभिनव जवाब देगा, तो अभिनव जवाब देगा अपने बारे में देगा, तो अपने बारे में आप तुम लगा के तो बोलेंगे नहीं। जैसे अगर मान लीजिए आपका दोस्त पूछा कि क्या भाई तुम्हारा कंप्लीट है, तो आप बोलेंगे हाँ मेरा कंप्लीट है, तो मेरा ही लगा के बोलेंगे, मैं ही लगा के बोलेंगे, तो क्या हो जाएगा, मया हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए ये आपका क्या हो गया, बन गया। यस सर, मेरा बन गया सर, बन गया, अच्छी बात है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। सर तीसरा क्वेश्चन छूट गया, छूट गया, हमें पता है, बता रहे हैं। देखिए यहाँ पे त्वम लिखा हुआ है, यस सर, त्वम क्या है सर? कर्ता है। त्वम कर्ता किस विभक्ति का है? हम्म, सर त्वम कर्ता प्रथमा विभक्ति का है सर। प्रथमा विभक्ति का है तो फिक्स कौन सा वाच्य होगा सर? कर्तृवाच्य होगा। अब आपको ढूंढना क्या है सो देखिए कर्तृवाच्य में लिखसी, अरे त्वम जो है क्या है आप बताइए, गुलाबी आंखों से लिखते हैं, बताइए त्वम क्या है सर? त्वम कर्ता है। कैसे पता चला? लिस्ट से पता चला। कर्ता किस विभक्ति का है सर? प्रथमा का है, त्वम प्रथमा है, तो कौन सा वाच्य होगा सर? कर्तृवाच्य होगा, कर्तृवाच्य होगा। इस तरह से समझिएगा तो होगा, कर्तृवाच्य होगा। अब बताइए सर क्रिया खोजना है, बिल्कुल नहीं, कर्म खोजना है। कैसे पता चला? देखिए लिखसी, लिखने का काम, तो क्रिया दिया ही हुआ है। अच्छा सर, तो क्रिया दिया हुआ है तो कर्म आपको ढूंढना है। जी सर, कौन सा वाच्य है सर? कर्तृवाच्य है। तो कर्म किस विभक्ति में सर? द्वितीया में। <laughs> तो द्वितीया में निबंध होगा नहीं होगा, क्या हो जाएगा बताइए? निबंधनम हो जाएगा। निबंध शब्द रूप पे चलिए, निबंधनम हो जाएगा, बन गया। चलिए सर हमको एक एक नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं, तीन ही तो बनाना है। अब आपको कराते हैं लास्ट क्वेश्चन, ये चार, और इसी तरह बनेगा। कोई भी देख रहे हैं, कोई भी नया चीज हम बता रहे हैं, सब वही चीज है जी सर, सारा का सारा वही चीज है। अब देखिए बालकः खादति, इस पेज को भी इधर कर देते हैं। चलिए बालकः खादति, तो एक बात तो है कि बालकः जो है आप इस तरह भी पकड़ सकते हैं कि बालकः प्रथमा में है जी सर, तो भी ये क्या है, कर्ता है, कर्तृवाच्य है। और ऐसे भी पकड़ लिए कि ती लगा हुआ है तो भी ये कर्तृवाच्य है। तो खादती मतलब खाने का काम जी सर, तो खादती क्या है सर? क्रिया है। जिस सबसे किसी काम के होने का बोध हो। सर कैसे पता चला कि खादती का मतलब क्रिया है, खाने का काम हो रहा है? धातु रूप याद नहीं किए हैं, याद कीजिए। देखिए एक बात ध्यान में रखिए, आपके पिताजी बहुत मेहनत से कमा के आपको पढ़ा रहे हैं सीबीएसई में, सरकारी में आइएगा माथा खराब हो जाएगा आपका, इतना टेंशन देगा। तो आप मेहनत कीजिए, पैसा का पिताजी जो दे रहे हैं मेहनत से, तो वो भी आप इंस्टा रील में बर्बाद मत कीजिए, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, ठीक है। फोकस होकर पढ़ाई कीजिए, टेंथ में बेहतर मार्क्स लाइए। खादती क्रिया, बालक करता है सर, कर्ता क्रिया दिया हुआ है, क्या खोजना है? कर्म खोजना है। कर्म किस विभक्ति में सर? द्वितीया में। द्वितीया में आप पाय, पायसम जो है नपुंसक में आएंगे तो क्या हो जाएगा, मुंह से ही निकल गया, पायसम हो जाएगा, ठीक है। तो ये शब्दरूप का खेल है सर। शब्दरूप कैसे पता चलेगा? देखिए यार नपुंसक का आपको दिखाते हैं।
देखिए फल है ना, नपुंसक वाला अकारांत, देखिए ना कैसे द्वितीया में फलम, तो क्या हो जाएगा पायसम। तो इस तरीके से शब्द रूप का भी याद रहना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब चलिए, चार क्वेश्चन देगा, तीन ही बनाना रहेगा, तो एक नहीं भी आया तो कोई दिक्कत नहीं है। आजकल है स्टूडेंट सब में हुलबुलाहट ज़्यादा हो जाता है, सर एक नहीं आया, एक नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं आया नहीं आया, तीन आए ना, वो उसी में मतलब रख लेना है, बन जाएगा तीन आसानी से। देखिए यंते लगा हुआ है जी सर, अब देखिए यंते लगा हुआ है तो एक बात तो तय है कि यंते लगा हुआ है तो ये कौन सा वाच्य है सर, कर्म वाच्य, क्योंकि कर्म वाच्य में ही यंते लगा रहता है। अब खोजना क्या है तो चित्रानी यानी कि कर्म दिया हुआ है, आपको खोजना है कर्ता। अक्सर कर्ता क्रिया ही खोजना वाला बना लीजिएगा, इजी रहेगा। क्या खोजना है सर, कर्ता खोजना है, कर्ता खोजना है, कर्ता किस विभक्ति में रहेगा सर, तृतीया में रहेगा। तो आप ये देखिएगा माम महाम अहम, ये सब तो प्रथमा का है जी सर, बच गया क्या मया, मया ही तृतीया विभक्ति का कर्ता है। थल तैथे पता तला, देखिए यहाँ पे पता तला, तो ये जो तात है इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। बहुत सारा लिख दिए, ये तो लिख ही दिए हैं, जितना भी गुलाबी आंखें है सो प्रथमा वाला करता है, और हरा कलर की आंखें ये तृतीया विभक्ति का करता है। देखिए इधर भी ये गुलाबी आंखें प्रथमा है और ये हरा तृतीया का करता है, गुलाबी आंखें प्रथमा का, हरा तृतीया का। सब वीडियो पॉज करके लिख लीजिए, लिख लीजिए इसको, सब आपके लिए लिख दिए हैं, ठीक है। कर्म में ये पीला वाला जो इधर लिखा हुआ है द्वितीया का है और ये प्रथमा का है, कर्म है, कर्म द्वितीया फिर ये है, प्रथमा ये है, द्वितीया ये है, प्रथमा ये है, ठीक। उसके बाद अस्मत् शब्द रूप, ये आपको याद रहना चाहिए, अहम अवाम वयम, इसको लिख लीजिए, युष्मद को लिख लीजिए, ठीक है, इसको लिख लीजिए। ऐसे ये सारा पीडीएफ हम टेलीग्राम पे आज देने वाले हैं। अब ये देखें, माया पता चल गया जी सर। अब देखिए इसमें क्या करना है, देखिए अब देखिए यहाँ पे क्या ढूंढना है, तो मात्रा जी सर, मात्रा जो है ये तृतीया विभक्ति में आता है, अच्छा सर, और यह बहुवचन है, अच्छा सर ये बात है जी हाँ, तो तृतीया विभक्ति में आता है, बहुवचन में आता है, तो यह किस वाच्य का है सर, कम वाच्य का। तृतीया विभक्ति में कर्ता क्या होता है सर, यंते होता है, तो क्या लगा देंगे बताइए, यंते किसमें है, इसमें, तो पचयंते। तो इस तरह से समझिएगा तो होगा। अब देखिए पिता, सॉरी डैश फलानी अन्यति, अन्यति डैश फलानी अन्यति, डैश फलानी अन्यति, तो अन्यति ती लगा हुआ है, क्रिया है, ती क्या होता है बताइए सर, कर्तृवाच्य, कर्ता खोजना है, कर्ता किस विभक्ति में रहेगा, प्रथमा विभक्ति में रहेगा जी सर। अब प्रथमा विभक्ति में रहेगा तो पितरः पितरौ पितरा पिता, इस सब का मतलब पिता ही होता है, यानी पिता का प्रथमा विभक्ति आपको भरना है। कौन सा वचन सर, एक वचन, द्विवचन या बहुवचन बताइए। तो पिता एक ही ना है तो एक ही वचन में होगा। पिता का धातु रूप होगा कि शब्द रूप होगा सर, शब्द रूप होगा। अब पिता शब्द रूप आपको याद नहीं होगा, ठीक है, हमको पता है, तो ध्यान दीजिए, पिता पिता, तो पिता का जो मूल शब्द रूप है मेन वर्ब पढ़ते ना, जैसे प्लेइंग, ईटिंग, तो ये मेन वर्ब नहीं है, वर्ब फॉर्म है। वर्ब क्या है? प्ले, ईट। तो उसी तरह पिता जो है ये पितृ शब्द रूप का है, तो पितृ इकारांत है। पिता पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग? सर पुल्लिंग है, तो पितृ इकारांत, सॉरी पितृ रिकारांत किस पे चलेगा? पुल्लिंग पे चलेगा। तो दात्री इसी पे चलता है, तो पिता भी सेम दात्री की तरह हो जाएगा। तो दात्री का क्या है? दाता, दताराओ, दात्रः, ठीक है। तो ये भी एक वचन में क्या हो जाएगा? दाता है, दात्री नहीं है, तो पितृ भी पितृ नहीं, पिता हो जाएगा। तो एक वचन से क्या हमें पता चल गया कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे जो है पिता हो जाएगा, पितरा नहीं हो जाएगा, पिता हो जाएगा। पितरौ किसमें रहता? तो सर द्विवचन में। कैसे? तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दातरौ है, तो यहाँ पे क्या हो जाता? पितरौ हो जाता, ठीक है। तो यह द्विवचन में है, हमें भरना कि इसमें है? एक वचन में, क्योंकि पिता एक वचन में ही होंगे यहाँ पे। ऐसे भी आप पता कर सकते हैं, ध्यान से देखिए। सर ये चौथा एक बार और समझाइए। देखिए एक बार और समझाते हैं। सबसे पहले आपको क्या आइडेंटिफाई करना है। अब हर एक क्वेश्चन को उतना ही एक्सप्लेन करेंगे तो हो गया, फिर आपका दिमाग कब चलेगा? आप अपना दिमाग चलाइए। ती लगा हुआ है, जी सर ती लगा हुआ है, तो कौन सा वाच्य है? सर कर्तृवाच्य है, कर्तृवाच्य है। और कर्तृवाच्य है तो कर्तृवाच्य में भी ती किसमें है? सर एक वचन में है। पुरुष का हटाइए, पुरुष उरुष मत देखिए, आपको खोजना है कर्ता। कर्ता खोजने के लिए हमें शब्दरूप आना चाहिए, और शब्दरूप में पुरुष का रोल नहीं होता है, विभक्ति और वचन का रोल होता है। तो एक वचन में है जी सर। और पिता फलानी अन्यति, पिता फल ला रहे हैं जी सर, तो पिता क्या है? कर्ता है। कर्ता में हमेशा ऑटोमेटिक सर प्रथमा विभक्ति, तो कर्ता में विभक्ति कौन सा लगेगा? प्रथमा लगेगा। वचन क्या है? एक वचन। तो यहाँ पे कर्ता कौन है? पिता है। पितर, पित्रा, पितरौ, पितरौ, पिता, ये सब पिता का ही संस्कृत का फॉर्म है। जैसे वर्ब फॉर्म होता, सॉरी, जैसे तरह तरह का एस उस नहीं लगा के बनाते हैं इंग्लिश में जी सर। तो पिता शब्द रूप जो है वह सेम एज दाता पे चलता है जी सर। तो दाता का मेन होता है दात्री, तो पिता का भी पितरी होता है। तो दात्री कैसे दाता हो जाता है, उसी तरह पितरी जो है पिता हो जाता है, ठीक। तो एक वचन में प्रथमा में पिता हो जाता है, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे पिता शब्द का यूज किया है। तो ऑप्शन नंबर घ जो है यह सही हो जाएगा। ये मात्रा है, तृतीया विभक्ति है, बहुवचन है, इसलिए तृतीया विभक्ति बहुवचन में, ठीक है, यंते का इस्तेमाल होता है, इसलिए हम लोगों ने पठ्यन्ते किया। ये दृश्यन्ते है, यंते दिया हुआ है, मतलब यहाँ पे यंते दिया हुआ है तो कर्मवाच्य है, तो कर्ता तृतीया विभक्ति में होगा, इसलिए हम लोगों ने मया का यूज किया। यहाँ पे कर्म हमेशा पर, ये कर्तृवाच्य है तो द्वितीया में होगा, तो हमने पायसम का यूज किया नपुंसक लिंग फल शब्द रूप के अकॉर्डिंग द्वितीया विभक्ति पे। अब यहाँ पे आप देखे होंगे कि हम एक कॉन्सेप्ट आपको बता देते हैं कि हम बार बार बोलने जा रहे हैं कि इस पे चलता है, इस पे चलता है। चलने का मतलब क्या होता है स्टूडेंट? यही होता है कि क्लास नाइन्थ में आप जो है पढ़ाई लिखाई नहीं किए हैं और न टेंथ वाला अनुवाद का वीडियो देखे हैं, ठीक है। तो देख लीजिए, संस्कृत में नंबर घटेगा, नाइन्टी परसेंट का जो सपना है वो टूट जाएगा, समझे। मान लीजिए कि किसी को अगर मैथ में सौ आ गया, साइंस में सौ आ गया, एसएसटी में नब्बे रह गया, इंग्लिश में अस्सी रह गया, संस्कृत में अगर साठ रह जाए, पचास सत्रह रह जाए, तो कितना परसेंट डाउन चला जाएगा परसेंटेज। तो ध्यान में रखिए, क्योंकि इस बार एमसीक्यू भी है और सब्जेक्टिव भी है। छोटा छोटा पत्र में अगर नहीं, ये सब ध्यान में रखिएगा, नहीं आएगा अनुवाद तो पत्र नहीं बनेगा। पत्र आपसे नहीं बनता होगा तो इसका एकमात्र कारण है कि अनुवाद आपको नहीं आता है कि कहाँ किस विभक्ति का यूज करना है। तो हम आपको बार बार बोल रहे हैं कि शब्द रूप पे चलेगा, उसका मतलब आपको बता देते हैं। जैसे देखिए, यह है बालका बालको बालका, तो बालक शब्द रूप याद कर लिए तो नीचे में गज घट पट मोहन लक्ष्मण नर जितना भी नाम है सो वृक्ष, ये सब ऑटोमेटिक आपको याद हो गया। सर ऐसा होता है? हाँ ऐसा होता है। सर ये बता दीजिएगा थोड़ा सा, क्यों नहीं बता देंगे। देखिए जैसे अगर आपको बालक शब्द रूप याद है तो समझिए वृक्ष शब्द रूप आपको ऑटोमेटिक याद हो गया। कैसे? तो जैसे देखिए बालक है तो सेम इसी पे चलेगा तो वो भी वृक्ष हो जाएगा, बालक है तो वो भी क्या हो जाएगा, वृक्ष हो जाएगा, बालका है तो वो भी क्या हो जाएगा, वृक्षा हो जाएगा। अच्छा सर ये है, ये है, समझे बात को। जैसे बालकस्य है तो वो भी क्या हो जाएगा, वृक्ष कस्य नहीं वृक्षस्य, सर कस्य नहीं लिखे, क बालक का ही है। अच्छा सर ये हो जाएगा, ये ये होता है शब्द रूप पे चलना। तो ये याद है तो आपको सब शब्द रूप याद है। उसी तरह बताएं, समझे। तो ये बालक है, फल है, दात्री है, आकारांत का लता है, आकारांत है, ये सब याद रखिए, समझ गए बात को जी सर। तो ये याद रखना है। तो वाच्य ONE SHOT आज हो गया और धीरे धीरे इसी तरह ONE SHOT में सारा चीज़ पढ़ाएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे और संस्कृत का ऐसा तैयारी कराएंगे बेटा कि सौ में सौ आपका आ जाएगा बेटा फूफा जी के आशीर्वाद से, ठीक है स्टूडेंट। तो यह आप अपने ध्यान में रखिएगा और अनुवाद के लेक्चर को जरूर फॉलो कीजिएगा। देखिए अनुवाद जो है हर एक जगह काम आएगा, बिना अनुवाद के आप चित्र लेखन भी गलत सलत बना के आएंगे, गलत होगा नंबर कटेगा। सर कैसे कुछ बता दीजिए। जैसे देखिए अगर मान लीजिए कि आपसे हम पूछे कि आपको पता है कि कहाँ पे अस्थि लगाते हैं, कहाँ पे सतह लगाते हैं और कहाँ पे संति लगाते हैं, बताइए तो नाइन्टी परसेंट आपको स्टूडेंट को नहीं पता होगा, कंफ्यूज रहते हैं कहाँ संति कहाँ अस्थि लगाते हैं, सर कंफ्यूज रहते हैं। अभी बताएं कैसे लगाते हैं। जैसे देखिए मान लीजिए कोई चित्र लेखन दिया हुआ है, उसमें एक पेड़ है, तो आप क्या उसका लाइन लिखेंगे, चित्रे एक वृक्ष है तो एक वचन में लिखेंगे, क्या लिखेंगे, बालका है तो क्या लिखेंगे, वृक्षे, वृक्ष, और तब एक वचन में आप हमेशा अस्थि का यूज करेंगे। अच्छा सर मान लीजिए कि दो वहाँ पे चित्र में दो दो ठो पेड़ है बड़ा बड़ा, तो आप क्या लिखेंगे, द्विवचन में क्या होता है, बालका होता है, तो क्या हो जाएगा, वृक्ष।
वृक्ष। अच्छा, और कभी भी अस्थि का यूज नहीं करेंगे, सतह का यूज करेंगे। मान लीजिए कि चित्र में, मान लीजिए कि चित्र में, चित्र में, चित्र में आपको बहुत सारे वृक्ष दिख रहे हैं बहुवचन में, तो बालका है, ध्यान से देखिए बालका है तो क्या हो जाएगा? वृक्षा। वृक्ष क्या बन जाएगा? वृक्षा। तो क्या हो जाएगा बताइए सर? वृक्ष का वृक्षा हो जाएगा। आ, क्या हो जाएगा? संति हो जाएगा। अब मान लीजिए कि कोई यहाँ पे धोखा से अस्थि लगा दिया, ले हो गया, वो गलत हो गया, पूरा का पूरा लाइनें गलत हो गया, नंबर कटा आपका, ठीक। तो ये कैसे पता चला? अनुवाद से पता चला। कहाँ पे एक वृक्ष का हम वृक्ष लगाएंगे, दो का वृक्ष लगाएंगे, तीन का वृक्षा लगाएंगे, कैसे पता चला? शब्द रूप से पता चला। और ये सब कुछ कहाँ पता चला? तो अनुवाद में पता चला। तो ये अब भी तो बहुत टाइम है, पूरा का पूरा प्लेलिस्ट का अनुवाद देखिए, अनुवाद सही रहेगा तो पत्र भी सही बनेगा। तो ये बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। तो चलिए स्टूडेंट, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, प्रणाम, धन्यवाद। वीडियो को दोस्तों के साथ एक बार शेयर कीजिएगा, बाबू सोना के साथ 3 से 4 बार शेयर कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा।